हेलो फ्रेंट मैं हो स्वाधिन एंड वेलकम टो आर चैनल एजटी गलवल बायोटिक तो दोस्तो आज का जो टॉपिक है आपको समझ में आ रहा है किस टॉपिक में बात करेंगे क्योंकि मुझे बहुत सारे सवाल आ रहा है कि सीमेंट एक का टीटमेंट कैसे करें जहां पर भी देखो जो भी यूटूब चैनल देखो एक ही चीज़ सिर्फ दिखा रहा है उसमें गोबर और केले के बत्ता ठीक है तो आप अगर आप इस पोस्ट को देखो आपका पता ही चलेगा लोगों को कितना प्रॉब्लम हो रहा है लोगों को कितना गुस्षा है सब को कोई लगता है कि यह बहुत ऐलोजिकल रिजन है इसने के बता रहे हैं कि सारे वहुटूबर एक ने भी साइंटिप्क रिजन नहीं बताया कि अगर हम केले के पत्ता यूज़ करते तो क्यू करते करना चाहिए यह नहीं करना चाहिए बस पाने राल दो उसमें गोबर चिरक करना चाहिए और क्या करना चाहिए ठीक है दोस्तों तो कुछ इसमाल इसमाल बात उससे पहले समझ लेना चाहिए जो मैं आपको बता रहा हूँ फर्स्ट है कि हम जब सिमेंट के बारे में बात कर रहें पहले आपको जानना है कि हम सिमेंट साथ कils meant Hill है चिसमें मैकीम मैकसिम अपने इससे उसे आपको लाइम स्टून रहता कुछ रहता कुछ हड्य मुठ्ट कर रहता है ठीक है। पुछ सेयल्स रहता है ठीक है जो उन्हों कल्सियम कार्बने से व Iran चौहले चाधा खाट टाईब का चीज ज्यादा होता है, यह आपके सिमेंट में रहता है, ठीक है, आपके जयसे सिलिका सैंड वगरा है, ठीक है, कुछ और से, और नौ, तो लाइम इस्टोन के बहुत सारे चीज होते हैं, वराईटी, तो यह सब डाल, सिमेंट बनाने के टाइम में यूज हो आगर आप देखते हो ना लाइम इसे मेजर कॉम्पटन और सीमेंट एन इसी ले इन वाटर सॉलबर्ट तो जो लाइम जो होता है कि आपको पता है पानी में फटक से घुल जाता है और ड्रास्टिकल इसका पी एचेंज करता है ठीक उसको ऐलकर नेटी पे लेके जाता है उसक मचली को discomfort चालो होता है और कुछ-कुछ जगह पर तो मचली मरता है ठीक है तो यह है में फंडा ठीक है आप तो सीमेन को पता चले कर सीमेन क्या है सीमेन टॉक्सिक की होता है मचली के लिए दो आपके concept क्लियर हो गया टेक्निकली इस और सॉर्ट इसरे बात है कि हम तो बहुत स सीमेन के साथ बहुत आपके सीमेन के साथ बहुत अच्छे से रियक्शन करें और उसका जो एफेक्टिव उसको कम कर दे मुझे शरीप उई सब चूज मिला जो आपके फाइवर कंटेंट है कार्गो हरेड है उसके बाद कुछ थोरे जगह बात टैनिंग मुझे दिखने को म बैक्टिरिया मिला ठीक है तो यह सब चीज सीमेन के साथ डिरेक्शन नहीं कर पा रहा है ठीक है या करता है ठीक है तो केले के पत्त में ऐसे कुछ नहीं है कॉमपोजिशन्स जो आपको कि नहींने सीमेन के टैंक लिचिंग में काम आएए ठीक है अभी सीमेनगे एक्पत्त भी फेल हो गया अभी चलतें गोबर के पास ठीक है गोबर क्या आप बोल ले हैं गोबर में आपको तीन कॉंपोनेंट होता है एन पी के ठीक है तो एन पर नाइट्रिजन पी पर फर्सपरस पर फर्सपरस पर ओडस्यम एन पी के थी इस्टू तो इसका भी मुझे कुछ रियक्शन नहीं देखा और यह मिल दी आपको ऐसे फर्टिलाइजर यूज होता है ठीक है जमीन में या तो तालाव में तो यह जो फंडा है केले के पत्ता और यह जो गोबर यह आपके सीमिन के टैंक में नहीं दिया जाता है यह कहां पर दिया जाता है यह आपके तालाव पर दिया जाता है तो यह कुछ दिन एक वसर जाते है और एक biological system create करते है उसमें थोड़े बहुत ही ना कीरा बगर आता है उसके बाद कुछ-कुछ phytoplankton ग्रो करता है ठीक है कुछ nitrifying bacteria ग्रो करता है तो एक ecosystem बनाता है जो pond culture के लिए अच्छा है इसमें cement leaching का कोई काम नहीं होता है cement tank leaking करने का कोई काम पर यह use नहीं आता है तो अभी हम लोग को exactly scientific way पर leaching कैसे करना है देखो दोस्तों leaching का जो शब्द है ना तो आप लोग पता है कि आप लोग घर पे सुने होंगे आपको मम्मी बापा लोग आप लोग बोलते कि और आप आपके जो लोग आपके खर पे खाना बनाते हैं आप सुनते होंगे कि भाई इसको leach करो मतलब जो भी सब्जी पगरा है ठीके उसको थोड़ा बाइल करो तो फिरो सब्जी से सारे chemical निकल जाएगा मतलब leaching process complete हो जाता है तो सारे जितने भी गंदगी हो निकल जाएगा तो लीच करो सब्जी आजकर मार्केट में एक भी पी और चीज नहीं मिलता है उसमें पेश्टिसाइड दिया रहता है कुछ होता है इसको leach करो तो यह सेम फंडा होता है आपके सिमेंटाइंग के लिए ठीक है उसको लीचिंग करने के लिए कहां पे कैसे कैसे क्या जाता है ज लगा टॉमाइक बलके बंदा है जो एकोफोनिक में बहुत काम कर चुका है उसने करोडों हजारों टैंक बना चुका है सेमें टैंक और उसने यह लीचिंग प्रसेस में किया थैं मैक्सिम जगह पे सिमें लीचिंग प्रसेस ही होता है जो एवरोड में जहां पे होता है बह को Hydrocolic Acid लेके आना है ठीके लाइम के अगंड एसिट लेके आना उसको थोड़ा सा डायलूट करना है उससे पहले आपको सेफटी में इंजन करना है कि हाथ मुझ बाल पूरे बॉड़ी एकदम आखंवा ग्लाव पूरा एकदम पैक हो जाना है उसके बाद जो थोड़ा सा डा ठीक है इसके बाद जब ब्राज जब हो जाते है पूरा ठीक है उसके बाद उसको डो गंत ऐसे थोड़ा दो दो सर तीन गंट ऐसे छोड़ दो तो क्या होता है ये जो एसिड होता है के बाक्राइब का यहां रियक्षान ना बाता है कि यहां। तुम भी एक में तुम रहाएं। कि आपने बांके और याफने एक तुम सबढ़ा यहां। ऐसे थिस्वेद रियक्षान होला है। के body के बाहर के तरफ आना चालो होता है ठीक है यह दो घंटे के बार इस settlement जब हो जाता है उसके बाद आपको क्या करना पड़ता है एक तम उपर तक फुल एक दम पानी डाल देना पड़ता है आउटलेट नहीं नहीं करना तब भी तो आपको क्या होता है कि आपको बचा-कु पानी पर इससे डाल दबशे तो यह अड़ीे कद आपको टेंग दोेन में एकदम ठीक कर देगा उसके बाद उसको लोग दो उसको drain out करके निकाल दो, उसके बाद क्या होता है, उसके बाद फिर से एकदम fresh बाला पानी डालो, fresh बाला पानी उस tank पे और एक हपता रखो, एक हपता रखो और उसको soak करो, ठीके, एक हपता रखके soak करने को तो उसको निकाल दो, उसके बाद आप उसका pH चेक करो, फिर से, pH पाने लाख पार, पीहेच नहीं पार, फिर से नया पाणी देल के पा पाय पार, पह पा-पनी पार प्रॉष तो मतलब दो दीन असेट और एक हफता पानी इस पे अगर काम नहीं हुआ और एक हफता पानी देना परे तो उसमें बीच में आपको pH चेक करना है आपको ठीक है अपको उपर का रिणिंग कितना है और नूट्रल के आसपक आया कि नहीं आया यह जब काम हो जाता है ना उसके जाते बाद आपको क्या बोला जाता है कि आप सैन firearm को करना होता है second कि कुछ प्राब्लम और रहा है कि नहीं प्राबलम हो आगर आगर आपको पूछ रहे हो कि मेरे पास सेंपल वाला माचले किरो तो कोई भी है करिसे मारकेट पर उसमें जो गोद फिश आता है ना दो तिन गोद फिश लिए बहुत शूर करो चोड़ कर देखो साथ दिन, दस दिन, बाड़ा दिन इधर उदर ढूनके मुझे यही सब से उथन्टिक मिला ठीक है और मेरे अपने टैंक में भी मैं इसी टाइप का प्रोसेस करूँगा और मैं जिसको गाइडन दे रहा हूँ मैं उसको यही चीज फॉलो करने के लिए बोल रहा हूँ ठीक है तो यह आप करो यह साइन्टिफिकली होता है हर जगे प्रोड में बहुत ज़्यादा होता है तो आप इसको कर सकते हो ठीक है और दोस्तों बहुत सारे लोगों मुझे अभी में मेल कर रहा है और मुझे टिकेट बुक करने कब आप कर रहे हो आप लोगो थोरा टाइम लग रहा है थोरा पेशन्स आपको जा रहा है तो आप मुझे और सिर्फ कुछ दिन दो दो से तीन हपता मैक्स मेरे सारे काम और लड़ी चालू हो जुका है मैं चाहता हूँ कि एक बड़ ठीक से हो जाए और फिर मैं आप लोग को एक कोई पर्टिकुलरी सारडी या संड़ टाइम दो फिर आप लोग आके उसको देख सकते हो विजिट कर सकते हो एक दो घंटा विदा सकते हो ठीक है मैं ट्राइ करोंगा उसके लिए तो मैं आपको थोड़ा और खुछ दिन में जो टाइम दो यह काम हो रहा है आप लोग थोड़ा वेट करो आपको पूरे सही जगए पर आपको सब कुछ मिलेगा तो आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया है सो दोस्तों प्लीज सब्सक्राइब मैं चानल और इस वीडियो को शेर करो कि लोगों को मुझे एक भी वीडियो नहीं देखा जहां पर इनों सीमें टैंकर लिचिंग प्रॉसेस किसी ने साइन्टिफिकली समझाया है सो टेक क्यार बाई